Katihar जिले में कल आई आंधी और तूफान से कटिहार और उनके आसपास के किसानों को व्यापक क्षति हुई है। खासतौर पर खेतों में लगा मक्का और आम को व्यापक नुकसान पहुंचा है। किसानों ने बताया कि खेतों में लगा फसल बुरी तरह से खेतों में ही गिर पड़ा है, जबकि आम के टिकोले भी पेड़ों से झड़ गए हैं। प्राणपुर प्रखंड के किसान जयप्रकाश गुप्ता और ओम प्रकाश सिंह ने बताया कि बेमौसम बरसात और आंधी तूफान की वजह से खेतों में ललहा रहे फसल औंधे मुंह गिर पड़े हैं। पीड़ित किसानों ने कहा कि इस बार पूंजी भी शायद ही मुश्किल से निकल पाएगा। अब राज्य सरकार के द्वारा मिलने वाले अनुदान से ही उन्हें कुछ आस है।
आंधी से क्या सब नुकसान हुए आपके?
मकई, आम सब नुकसान हो गया है। अब फसल का उम्मीद ख़त्म हो गया है। अब हम लोग को नहीं लगता है कि इस फसल से 2 रुपया भी मिलेगा। बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है हम लोग का।
जी, कितना का नुकसान हुआ होगा?
लगभग हम लोग का 50 से 60 हज़ार का नुकसान हुआ है।
क्या सरकार से उम्मीद लग रही है आप लोगों को?
सरकार से उम्मीद करते हैं कि सरकार द्वारा कुछ राहत मिले किसानों को, हम लोग को, बहुत अच्छा।
क्या नाम हुआ आपका?
जयप्रकाश गुप्ता।
क्या हुआ है? मौसम की मार पड़ी है मकई फसल पे।
मौसम अंधड़ आया है, पानी पटा हुआ था, पानी पट के गोट्टे तो गिर गया है। मकई होने वाला नहीं है, एकदम दूध पर था मकई। इसमें 20,000 रुपया खर्चा हुआ है। उम्मीद नहीं है कि पैसा उठेगा हमको।
हुए थे
यहाँ 3 बीघा में मकई लगाए हैं, 1 एकड़ 10 कट्ठा में।
तो अलग।
खेती में एकड़ में बीघा में 10,000 खर्चा हो जाता है, बड़की से 30,000 रुपया खर्च हुआ हुआ। ये उम्मीद नहीं है कि पैसा इसमें उठेगा। ऊपर था कच्चा मकई था, सब सूख जाएगा।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।